इरान और इस्राइल में ज्यादा ताकतवर कौन है? किसके पास कौन सा हथियार है? और कितने सैनिक है? ये पूरी जानकारी डीटेल में आपको इस वीडियो के जरिये मिलेगी इसलिए वीडियो को अन तक जरूर देखेगा और नियूज एट इन इंडिया के यूट्यूब च कि इरान के हमले का मुह तोड जवाब देंगे लेकिन समय और जगे इस्राइल चुनेगा इरान और इस्राइल के टकराव के बीच मिडल इस्ट में लड़ाई की आशंका बढ़ गई है अगर इरान और इस्राइल के बीच फूल स्केल वार शुरू हो गया तो कौन किस पर भ चार बिलियन डॉरर है जो की जूड़ीपी के मुकाबले दो प्रितिशत के आसपास बैठता है इरान दुनिया की चौदेवी सबसे बड़ी मिलिटरी ताकत है और मिडल इस्ट में सबसे बड़ी सैनिय ताकत भी है उसकी सेना में पांच लाख असी हजार सैनिक है और दो ल लीस्ट में इरान एक ऐसा देश है जिसके पास सबसे ज्यादा बलिस्टिक मिसाइले हैं बीबी सी की एक रिपोर्ट के मुताबिक 1913 के दश्रक में पडोसी देश इराक से लड़ाई के दौरान इरान ने अपने मिसाइल सिस्टम पर काम करना शुरू किया और फिर अगले एक दश्रक में उसने चोटी दूरी की सैकडो मिसाइले डेवलप कर ली इरान के पास सेजल नाम की मिसाइल है जो की 17,000 किलोमेटर प्रति घंटे की रफ्तार से 2500 किलोमेटर तक जा सकती है इसी तरह खैबर मिसाइल की रेंज 2000 किलोमेटर की है हज का सेम भी 1400 किलोमेटर की र तो इरान ने इस बार इसरेल पर जिन हाइपरसॉनिक मिसाइलों से हमला किया है उसे पिछले साल जून में ही उसने दुनिया की सामने रखा था ये साउंड की स्पीड के मुकाबले 5 गुना तेजी से चलती है और इन्हें इंटरिसेप्ट करना बहुत मुश्किल है इसके अ पचास से ज्यादा हेलिकॉप्टर, 240 ट्रांस्पोर्ट हेलिकॉप्टर, 1783 टैंक, 572 बखतरबंद गाडियां और इसरेल के मुकाबले इरान की नौ सेना आधुनिक नहीं है लेकिन उसके पास 220 के आसपास जहाज जरूर मौजूद है जबकि इसरेल के पास साथ जहाज ही है परमाणों हत्यारों को लेकर दावाई ये किया जाता है कि इरान के पास ये भी मौजूद है हाला कि इरान ने कभी खुल कर ये नहीं माना है और ना तो कभी इसकी पुछ्टी हो पाई है अब ये जानते हैं कि आखिर एरान के मुकाबले इसरेल कितना ताकतवर है सेना की बात सबसे पहले करें तो ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स की रिपोर्ट के मताबिक इसरेली आर्मी दुनिया की बीसवी सबसे बड़ी ताकतवर आमी है और इसरेली सेना में 1,79,500 अक्ट गुना ज्यादा है अब बात हतियारों की इसरेल के डिफेंस सिस्टम और हतियारों की बात करें तो आरन डोम और डेविट स्लिंग जैसे एर डिफेंस सिस्टम उसकी सबसे बड़ी ताकत कहे जाते हैं जो की लॉंग रिंज से लेकर छोटी दूरी की मिसाइलों रॉकेट औ बड़ाकू हेलिकॉप्टर और बाइस सो क्यास पास टैंक हैं नेवी की बात करें तो इसरेल के पास कम से कम साथ युद्वपोत और छे पंडूबियां हैं जो परमानू हतियार ले जाने और लॉंच करने में भी सक्षम है इसरेली खूफिया एजनसी मोसाद इसरेल की सबस कौन ज्यादा ताकतवर है अब दोनों देशों के बीच विरहाल जंग की आग भड़क चुकी है ये आगे कौन सा मोड लेती है ये कोई नहीं जानता लेकिन हत्यारों की मामले में सेना की मामले में सैनिक के मामले में दोनों देशों की ताकत आपने इस रिपॉर्ट के जरि बताएं वीडियो पसंद आई हो तो इसे like